हाय गाइस, तो इस वीडियो में हम स्विंग ट्रेड्स की बात करेंगे। दो ट्रेड्स की बात करेंगे, एक जिसमें लॉस था और एक जिसमें प्रॉफिट था। तो वीडियो पूरी देखना, दोनों में बहुत कुछ सीखने को मिलता है और हमेशा जो लूजर्स होते हैं ना उनसे ज़्यादा सीखने को मिलता है। अब क्या है, एक तो लोगों को लगता है कि ट्रेड लोगे तो सिर्फ प्रॉफिट होगा, नहीं, आपको लॉस भी हो सकता है और वहीं पे आपकी रिस्क मैनेजमेंट काम आती है। ठीक है, तो पहले शुरू करते हैं हम लूजिंग ट्रेड से, क्योंकि उसमें सीखने को बहुत कुछ है। फिर शुरू करेंगे अपने विनर से और दोनों का कंपैरिजन भी कर लेंगे, किस की जब लॉस हुआ तो कितना हुआ और प्रॉफिट हुआ तो कितना हुआ, राइट। मैं दोनों के स्क्रीनशॉट डाल दूंगा स्क्रीन पर आपके। तो सबसे पहले तो हम नायका में ट्रेड लिया था हमने। अब नायका को डेली में देखते देखना तो है ही है, बट मैं हमेशा वीकली भी देखता हूँ, सिर्फ एक इसलिए कि समझ लो आप कि आंखों को पता हो बड़े टाइम फ्रेम में भी क्या हो रहा है। हम डेली ट्रेड करते हैं लेकिन वीकली पे एक नज़र रखना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो यहाँ से पहले ना वीकली में मुझे एक बेस बनता हुआ दिख रहा था। ठीक है, एक बॉटम बन रहा है, बॉटम होल्ड हो रहा है, एक नया, तो हो सकता था यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल आए जैसे जोमेटो में आना शुरू हुआ था, क्योंकि ये भी ऑलमोस्ट उसी टाइम के आसपास आईपीओ आया था। तो मैं जब ये देखा तो मैं एक्टिव हो गया। उसके बाद मैंने देखा यहाँ पर एक साइडवेज मार्केट जा रही है। ठीक है, अब हम डेली पे आते हैं। अब डेली में अगर आप देखोगे ना तो इस दिन, जिस दिन मेरी बाय है, ये वाला दिन, दैट इज सेवेंथ अगस्त, इस दिन ब्रेकआउट आया था बहुत अच्छा और मैंने I am pretty sure fifteen hundred quantity buy करी थी। ठीक है, मैंने बाय कर दी वन फिफ्टी पे, वो वन फिफ्टी थ्री तक गई और उसके बाद फेड हो गई। अब क्या हुआ कि ये फेड हो गई, मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर था वन फोर्टी फोर पे। तो मैं वेट कर रहा था देखने को कि मार्केट क्या करती है, कैसे प्रेजेंट करेगी अपने आप को। बट अगले दिन अब फिर से एक और डल डे। मैं अगले दिन एक्सपेक्ट कर रहा था कि देखो अगर बुलिश फॉर्मेशन कंटिन्यू रहेगी तो हम अपसाइड पे निकल सकते हैं। ठीक है, और हमारे पास दो तीन दिन का बफर था अभी अर्निंग्स आने में। मैं अर्निंग्स जब भी पास में होती है कभी भी ट्रेड को ओपन नहीं रखता, हमेशा निकल जाता हूँ। थोड़ा सा बैड एक्सपीरियंस है और अभी आपको उसकी रीजनिंग और लॉजिक्स भी दिखाऊंगा। ठीक है, तो इसके बाद क्या हुआ, एक दिन और साइलेंट, एक दिन और साइलेंट, और उसके बाद मैंने बोला कि अब जनरल मार्केट सिनेरियो जो था ना, अगर मैं निफ्टी को लेके चलूँ आपको तो क्या होता है, देखो आपको ओवरऑल मार्केट भी लेके चलनी होती है। ठीक है, ये निफ्टी नीचे आ गया, ठीक है, यहाँ पर ये हम यहाँ पर ये, ये देखो, ये सात अगस्त का दिन है, यहाँ मैंने कही, मैंने इसको बेचा अपने, यहाँ बेचा मैंने इसको, ठीक है, जिस दिन वीकनेस देखने को मिल रही थी तो मैं बाहर निकल गया। मैंने कहा यार अपने मेजर इंडेक्स भी हल्का सा वीक हो रहा है, नायका भी वीक हो रहा है, अब इट्स टाइम, मैं एसएल तक का वेट नहीं करता। क्यों? क्योंकि मेरा ट्रेड तो फेल इसी दिन हो गया था। जब ब्रेकआउट फेल हो गया मैं उसी दिन बाहर निकल सकता था वन फोर्टी सिक्स पर, चार पॉइंट के लॉस पे।
इसका लो कितना था? 146, और यहाँ पर भी हमने 146 में ही एंड 146 या 145 पे ही क्लोज करा है। तो मोटा मोटी मेरा स्टॉप लॉस यही था और मार्केट यहीं की यहीं फंसी रह गई, ठीक है। उसके बाद मैं सिंपली स्टॉप लॉस लेके बाहर हो गया। अब आप अर्निंग्स आई, गैप डाउन, और आज देखो 8% टूटा है, ठीक है। और मैं ऐसे बहुत सारे दिखा सकता हूँ आपको जिनके अंदर अर्निंग्स आई हैं। ये देखो, इसके अंदर अर्निंग्स आई हैं और फिर बड़े बड़े क्रैक आए हैं, देखो 20%, 15% डाउन। तो अर्निंग्स जब आएंगी ना, भले वो पॉजिटिव हो भले वो नेगेटिव हो, मार्केट उन्हें अलग सिनेरियो में ले सकता है, लोग पोजीशन बुक कर सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो हमें गेस के जो गेसिंग गेम है उसमें नहीं घुसना। अगर हम उसमें अपना बचा सकते हैं ऑड्स, अगर देखो प्रोबेबिलिटी हमारी क्या है, हम अर्निंग्स को फॉलो करते आ रही हैं। देखो टाटा कैम देख लो एक और, मैं इसमें भी अर्ली एग्जिट ले ली थी, ठीक है। अच्छा इसमें अर्निंग्स नहीं आए थे I guess, या आए थे, ये देखो अर्निंग्स आए थे, ठीक है। ये मैंने ब्रेकआउट बाय करा था, मैं यहाँ तक होल्ड करा, बट वो फेड हो गया, फेड होने लगा। मैंने देखा कि 2 दिन में अर्निंग्स है, मैं बाहर निकल गया ब्रेक इवन पे, सीधा बाहर आ गए हम। क्यों क्यों भाई, मैं क्यों रिस्क लूँ, मैं अगला सेटअप ढूंढूंगा, एक अच्छा सेटअप ट्रेड करने आया हूँ। मैं हल्का सा भी जहाँ पे सिनेरियो 50-50 हो जाता ना, मैं वहां से बाहर आना प्रेफर करता हूँ, ठीक है। अब नायका में I think मेरा लॉस अराउंड 6-7 के का था। और दूसरा, अब चलते हैं हम विनिंग ट्रेड पे अपने, ठीक है। तो विनिंग ट्रेड था ये, और अब आप देख रहे हो कि मैंने ऑलमोस्ट टॉप कैच कर लिया, ठीक है। अब ये प्योर लक की बात है, इसमें कुछ स्किल नहीं है। कहने को मैं बोल सकता हूँ देखो मेरे को पता था प्योर लक, एक रीजनिंग थी टॉप पे सेल करने की, लेकिन वो सिर्फ एक रीजनिंग, वो hundred, hundred, hundred out of hundred times नहीं चलती, ठीक है। मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स चलती है, बट फिर भी मैं इसको यही बोलता हूँ कि ये लक है, क्योंकि जब तक हम, अगर हम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे ना तो गाड़ी खराब हो जाती है। तो एज ऑलवेज मैं बड़ा टाइम फ्रेम पे जाता हूँ हमेशा। मैं देख रहा हूँ बड़े टाइम फ्रेम पे कि यहाँ पर एक बड़ा बेस टूटा है, 2 साल का बेस टूटा था यहाँ पर 483 पे, ठीक है। अगर आप देखो तो ये 483 पे 2 साल का बेस था जो टूटा था स्टॉक में। तो मेरे को यहाँ पे तो ट्रेड करने का अपॉर्चुनिटी मिली नहीं, मैं आया डेली में, ठीक है। डेली में अगर आप देखो तो ये एक फ्लैग बना रहा है, ठीक है। ये देखो, मैं इसको यहाँ तक ऐसे हाइड कर देता हूँ। अगर आप देखोगे ना तो ये एक फ्लैग सा बना रहा है। मुझे मैग्नेट बंद कर देता हूँ, ये मैग्नेट बड़ा हम्म, हम्म, मैं ड्रॉ कर देता हूँ। देखो ये होता है फ्लैग पैटर्न, ठीक है। ये एक फ्लैग सा बना रहा था, राइट। अब आप समझ गए, मैंने आपको ड्रॉ करके दिखा दिया। मुझे एंट्री कब मिली? इस कैंडल पे।
ठीक है, मेरे को ये कैंडल पे एंट्री मिलेगी, वो क्लियर क्लियर दिख रहा है, पुरानी रेजिस्टेंस क्लियर हो रही है, एक अच्छी सॉलिड बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बन रही है। मैंने ट्रेड डाल दिया, आप देख रहे हो मैं लिख रखा है buy B one is buy one, B one B two का मतलब होता है कितनी बाइस करी है, बी वन मतलब बाय वन, ठीक है। और जनरली मेरा स्टाइल क्या है ना, मैं अपने ट्रेड्स को इन प्रॉफिट मतलब जब वो ऊपर जा रहे होते हैं मैंने तब बेचना प्रेफर करता हूँ, ना कि वेट करता हूँ कि वो गिरे फिर बेचूंगा। अब इसका एक फ़ायदा भी है, एक नुकसान भी है। फ़ायदा क्या है, आप प्रॉफिट को लॉक कर पाते हो फटाफट। नुकसान क्या है, कई बार मूव मिस हो जाता है। तो देखो हर चीज़ का एक फ़ायदा होता है, एक नुकसान होता है। आप ऐसी कोई सिस्टम, ऐसी कोई स्ट्रैटेजी सोचो जिसमें सिर्फ ही फ़ायदा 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 हो, ऐसा नहीं हो सकता। आप ट्रेल करोगे तो मैं अभी आपको इसका एग्जाम्पल दिखाता हूँ। अब मैंने यहाँ पे सेल कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पर कोई कहेगा यार ये तो बेकार है, गलत है, ट्रेल कर देते हैं। ट्रेल करता तो फिर आज छः परसेंट का सहना भी पड़ता उल्टी रिवर्स, जबकि पाँच परसेंट सुबह ऊपर गया। अगर आप इसका प्राइस एक्शन देखोगे तो पहले घंटे में फाइव परसेंट अप था और उसके बाद छः परसेंट टूटा है। तो लगभग पूरे दिन में कितनी मूवमेंट हुई है, I think about ten eleven percent की मूवमेंट हुई है। देखो बारह परसेंट की मूवमेंट हुई है, ठीक है, सिंगल डे में। तो ये वॉलेटिलिटी, ऐसी वॉलेटिलिटी जैसी STOCK में आती है मैं वैसे भी बाहर होना प्रेफर करता हूँ। मैं ऐसी चीज़ में होना ही नहीं चाहता जो हल्की सी भी टेढ़ी हो। अब देखो वन थर्ड मैंने सेल कर दी थी सेवन फोर्टी टू पे, क्यों? मेरा थ्री आर मिल रहा था, three R that is three times of my risk, तो मैं थर्टी परसेंट निकाल दिया। उसके बाद मैं देख रहा हूँ, देखो उसके बाद ये अर्निंग्स आई, ठीक है। अब देखो, अब आप कहोगे इसमें अर्निंग्स आई, भाई इसमें तो आपने होल्ड कर लिया, इसमें होल्ड इसलिए करा कि मैंने सिक्स थर्टी टू से बाय कर रखा है, मैं सात सौ पे चल रहा हूँ, सेवन फोर्टी पे, मेरे पास सौ पॉइंट का क्वेश्चन है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा ना, और थोड़ी कुछ होगा ना। तो बस जिसमें क्वेश्चन है उसमें होल्ड कर सकते हो, अपने पैसे से गैम्बल नहीं करूंगा। पैसा मार्केट उसी STOCK से कमाया हुआ है, उसी STOCK को उसी का यूज करके एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक और बुलिश सा पुल आया। उसके बाद देखो फिर से कौन सी डेट है, फोर्थ अगस्त। अभी हम फिर से दिखाता हूँ आपको, चार अगस्त को वीकनेस थी, कुछ था मार्केट में, ये, ये दिन था, ठीक है, ये क्रैक हुआ था, ये दिन बना था। और यहाँ पर, यहाँ पर इसके पिछले दिन बाय करा मैंने, यहाँ पर सेल करा मैंने थर्ड अगस्त को, थर्ड अगस्त को इस दिन सेल करा मैंने। जनरल मार्केट वीक हो रही थी ओवरऑल, और, अ, मैंने कहा कि यहाँ पे थोड़ी सी गेन और मतलब और थर्टी परसेंट यहाँ पे सेल कर दिया एट ट्वेंटी सेवन पे। फिर एक दिन होल्ड करा, उसके अगले दिन फिर ऊपर भागा, फिर दो दिन साइडवेज, फिर एक और, फिर एक और बड़ा मूव। तो क्या हो रहा था ना, ये STOCK बहुत ज़्यादा रैली दे चुका था, और अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा बहुत ज़्यादा से मेरा क्या मतलब होता है। तो मैंने डिसीजन लिया कि भाई यहाँ पे मेरे पास एक थर्टी परसेंट क्वान्टिटी ही बची है और इसमें मेरा एट परसेंट ही इन्वेस्टेड रह गया। तो मैंने यहाँ पर सिंपली अपना पूरी क्वांटिटी बेच दी और प्रॉफिट बुक कर लिया। अभी अगर मैं बताऊं आपको ओवर एक्सटेंड का मतलब क्या होता है, तो ओवर एक्सटेंड का मतलब कुछ इस तरह था।
मैं ना एक बार ड्राइंग को रिमूव करता हूँ, ये देखो, ठीक है, within one two three weeks, तो तीन हफ्तों के अंदर अंदर STOCK यहाँ से थर्टी सिक्स परसेंट चला गया। और हम अगर सिर्फ यहाँ से रैली का देखें तो कितनी बड़ी रैली आ चुका है इस ब्रेकआउट से, ऑलमोस्ट वन हंड्रेड थर्टी परसेंट की रैली आ चुकी है। तो एक सौ तीस परसेंट रैली आने के बाद क्या है, अब STOCK थोड़ा टाइम लेगा, थोड़ा कंसोलिडेट होगा। यहाँ से हो सकता है मैं पाँच, पाँच दस पंद्रह बीस परसेंट का मूव मिस भी कर दूं, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, ऐसा नहीं है कि जो मैं बता रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होगा, पॉसिबिलिटी है। उस पॉसिबिलिटी को कंसिडर करते हुए मैंने सेल करा है यहाँ पर अपनी क्वांटिटी, क्योंकि अरे कभी ना कभी तो आपको लॉक करना पड़ेगा प्रॉफिट। आप ना कभी टॉप कैच कर सकते ना कभी बॉटम कैच कर सकते। तो आप अगर हमेशा दुखी रहोगे कि यार मैंने जल्दी बेच दिया, मैंने लेट बेच दिया, नहीं, कहीं ना कहीं तो आपको कोई ना कोई डिसीजन तो लेना ही पड़ेगा, राइट। तो मैंने डिसीजन लिया कि मैं इसमें फुल क्वांटिटी सेल कर देता हूँ। मेरे को ओवर एक्सटेंडेड लग रहा था चार्ट इन जनरल, मेरे को ऐसा लग रहा था कि अभी इसको अब थोड़ा टाइम चाहिए कंसोलिडेशन का, क्योंकि इसके अंदर अगर आप देखो ना तो इस पीरियड से इस पीरियड में एक अच्छी कंसोलिडेशन आई है। जैसे ये जब ब्रेकआउट आया था उसके बाद से ये सिर्फ बाईस परसेंट घुमा, और कितने टाइम में अगर आप देखो, अगर हम डेट रेंज जाएंगे ना तो यहाँ से कितने टाइम में, ऑलमोस्ट दो महीने में बाईस परसेंट। तो ये काफी छोटा और सॉलिड मूव था। और उसके बाद सडन भाई पांच जुलाई से क्या शुरू हुआ STOCK, अब मैंने होल्ड भी पांच जुलाई से ग्यारह अगस्त तक था, तो एक महीने का ट्रेड था। यहाँ पे सीधा फिफ्टी फोर परसेंट का रिटर्न विद इन वन मंथ। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज आ सकता है और इसी बेसिस पर मैंने इसको सेल कर दिया, ठीक है। तो ये मेरी आइडियोलॉजी थी इसमें, और इसमें अराउंड सिक्सटी सिक्सटी फाइव थाउजेंड बुक हुआ है, वो आपको स्क्रीनशॉट आएगा स्क्रीन पे, आप समझ जाओगे। बाकी ये ट्रेड चल रहा है, बड़ा अच्छा ट्रेड चल रहा है हमारा, और ये ट्रेड चल रहा है जो आज ही लिया, ठीक है। आपने लाइव trading वीडियो पे देखा ही होगा, but thank you for watching. Hopefully कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा।